दोस्तो जलक दिखला जा सीजन 11 का अपकमिंग एपिसोड बहुती धमाकेदार होने वाला है क्योंकि इसमें बचे दो कंटेस्टेंट मनीशा रानी और धनश्री वर्मा फैमिली स्पेशल परफॉर्मेंस देंगी साथ ही साथ सभी कंटेस्टेंट के बीच देखने को मिलेगा तगड़ा बैटल जी हाँ गाइस इस बैटल की खास बात तो ये है कि इसमें जो विनर रहेगा उसको 10 पॉइंट्स बोनस दिये जाएंगे और आपको बता दें तो ये बैटल के 10 पॉइंट्स इंडिविजूल स्कोर्स में जोडे जाएंगे हम सभी बहुत एक्साइटिड हैं ये देखने के लिए कि शोहेब और मनीशा में से विनर कौन बनता है दोस्तो दा अलिमिटेड डांस बैटल थीम की स्पेशल गैस्ट होंगी नोरा फतेही जी हाँ गाइस क्रैक मूवी की स्टार आपको देखने को मिलेंगी और बैटल का विनर कौन बनेगा ये भी नोरा फतेही ही रिवील करेंगी दोस्तो आज के बैटल राउंड में सबसे ज़्यादा ओडियंस एकसाइटेड है तो वो है मनीशा रानी और शोहेब का बैटल वैसे देखा जाए तो पफॉर्मेंस सभी कंटेस्टेंट ने धमाकेदार दी है लेकिन पेर्स की बात करें तो अदरीजा और शिव के बैटल में जहां तक है अदरीजा बाजी मार सकती है और स्रीराम और धनश्री वर्मा में से देखा जाए तो 99% चांसिज है कि स्रीराम इस बैटल के विनर होंगे दोस्तों शोहेब और मनीशा की बात करें तो दोनों की ही परफॉर्मेंस बहुत ही जादा खतरनाग हुई है इसलिए दोनों में से कोई भी विनर बन सकता है जी हाँ गाइस उनके बैटल के बाद जजजिस भी बहुत ज़ादा कनफ्यूजड है कि किसे कितने स्कोर्स दिये जाए क्योंकि बैटल का विनर तो कोई एक ही होगा लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इन दोनों में से जजजिस सोहेब को विनर बना सकते है क्योंकि मनीशा रानी की इतनी मेहनत के बाद भी जजजिस ने उन्हें सिर्फ एक बार 30 स्कोर्स दिये है तो मुझे ऐसा लगता है कि इस बार रिजल्ट थोड़ा अनफियर जरूर हो सकता है वैसे आपको क्या लगता है शोहेब और मनीशा में से कौन जीते का कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना